सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। के कुछ डिवाइसेस और कुछ एप्लीकेशंस में नए अपडेट आए हुए हैं, साथ में गूगल प्ले सिस्टम अपडेट भी सैमसंग के डिवाइसेस में। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 75 लाइक, 75 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला अपडेट है सैमसंग ए ट्वेंटी एस के लिए। बात करें अपडेट फाइल की तो वन हंड्रेड फोर एम बी का अपडेट है। अप्रैल 2021 का सिक्योरिटी पैच है जो कि थोड़ा पुराना है और इस अपडेट के अंदर डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया गया है, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ फीचर्स को इंक्लूड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो अगर आप ए ट्वेंटी एस डिवाइस यूज करते हैं तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। अगला अपडेट है Samsung A seven two thousand eighteen device के लिए। बात करें अपडेट फाइल की तो two hundred six M B का अपडेट है। अप्रैल 2021 का सिक्योरिटी पैच है और इस अपडेट के अंदर सैमसंग ने R C S rich communication service feature add कर दिया है। साथ में कैमरा की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ फीचर्स को इंक्लूड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो अगर आप Samsung A seven two thousand eighteen device use करते हैं तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। साथ में सैमसंग ए थर्टी वन को साउथ कोरिया के अंदर एक नया अपडेट देखने को मिला है जो कि एंड्रॉयड 11 के बाद फर्स्ट अपडेट है और इस अपडेट में आपको मई 2021 का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है। और इस अपडेट में सैमसंग ने क्विक शेयर की फंक्शन में इम्प्रूवमेंट किया है, इसके अलावा मैसेज के फंक्शन को अपडेट किया है। तो ये जो अपडेट है बहुत ही जल्द इंडिया में आ सकता है। तो जब भी अपडेट आएगा आपको मेरे चैनल पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इसके अलावा गूगल प्ले सिस्टम अपडेट सभी डिवाइसेस में रोल आउट कर दिया गया है, जो कि कुछ डिवाइसेस में ये जो अपडेट है वो 15 एम बी का है, कुछ डिवाइसेस में 8.9 के बी का है, कुछ डिवाइसेस में 6.7 के बी का है। तो अपडेट कीजिए। साथ में सैमसंग ने टॉक बैक को एक नया अपडेट दिया है, तो गैलेक्सी स्टोर पे जाकर अपडेट कीजिए। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।